पालक की भाजी तो आपने कई प्रकार से बना के खाई होगी बट ये तरीका जरूर अपनाना बहुत पसंद आएगा और बहुत ही सिंपल वे बनाने का आपको सबसे पहले पालो का अच्छा सा दूल लेना है कडाई में दो चमच वाइड लाना अच्छा सा गरम करना हींग ए ले कोपना हरामत्र डालें और प्लिए्म काटके आलू जेगा अच्छे मिक्स कर देना है मसाले से नहीं काटने कर दो तक आपनी कर दो तक मैं इस तरीके से काटती हूं मेरे पास था नहीं तो मैं चाकू से काट रही थी मैं बताती हूं कि शायद अच्छे से बने उतनी परफेक्ट नहीं लेकिन हा मैं ट्राइ किया था और एक तो यह मेरा उल्टा हाथ पढ़ रहा था इसलिए मुझे थोड़ी सी दिक्कत हो रही थ पर मैंने जो सीधे हाथ से काटी तो बढ़ी अब भाजी कटके तयार हुई थी है थोड़ी क्या है बारीक चादा कर जाती चाकू से उत्ता बढ़िया मतलब शेप नहीं आता भाजी का थोड़ी से मोटी रहती है बाकी हाँ पालक की भाजी यही कि बन जाती तो वह जादा चलती बड़ी है चोटी आपको तो काट लेना है अच्छे से साफ सुतरा करकी फिर जैसे हमारे आलू मतर प्याच पक जाए ना हलका सा उसके बाद हमें अपनी पालक को डाल देना है अच्छे से मिक्स कर देना है यहां पर हाई फ्लेम कर लेना है गैस का स्टार्टिंग में मतलब मीडियूम और सिखना यहां हाइफ लेंगे करदेना क्योंकि पानी रहता है तो थोड़ा सा शोकता है हरा धनिया यहीं पर डालना है एक बारिक साइस का टमाटर काट की डाल देना हल्दी पाउडर आदा चमच एक चमच धनिया पाउडर थोड़ा सा लाल मिर्च और गर वैसे ही मैं मुसली बनाती हूँ वीडियो भी उसी इस टाइब से डालती हूँ वाकि हमारी भाजी अच्छे से मिक्स कर देना मसालों को भून लेना यहां हाई फ्लेम ही रखना है पांच मिनिट के लिए ढखके रख देना अपनी सब्जी को और बस फिर हमारी भाजी बढ़ी करो मैं कर दिया करूंगी बाकी थैंक्यू सो मच इतना सपूर्ट करने के लिए मेरे 24,000 सब्सक्राइबर हो गए उसका बहुत-बहुत धन्यवाद सभी को बाकी थैंक्यू सो मच आवरीवर्ण